अस्सलाम वालेकुम उम्मीद सब खैरियत से होंगे। ये वीडियो स्ट्रेट आपको दिख रही है, इसलिए मैंने शॉर्ट में डालनी थी तो लेकिन शॉर्ट में इतनी स्पीड से बोलने की आदत ही नहीं पड़ी अभी। तो बात क्लियर नहीं बता सकती मैं उसमें तो इसको शॉर्ट करके तो मैं मतलब थ्री मिनट की वीडियो को छोटी करके मैंने शॉर्ट में डाला था। तो मैंने सोचा क्यों नहीं आपको डिटेल के साथ बता दूँ। तो साग वगैरह पके घर में या कुछ भी ऐसे आपको घी चाहिए तो थोड़ी क्वांटिटी हो मलाई के जो भी आप मेरे तरीके से घी जल्दी से निकाल लीजिएगा कि मतलब आपके पंद्रह बीस मिनट भी नहीं लगेंगे तो आपका घी भी निकल आएगा और वो जो लेफ़्ट ओवर चीज़ होती है उसकी मैं ये चीज़ें बना रही हूँ। ये चीज़ी बना रही हूँ बच्चों के लिए है, ये आप भी खा सकते हो, इसको कोई भी इंजॉय कर सकता है। तो मैं तो फ़िलहाल यहाँ पे बच्चों के लिए बना रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने क्या किया है, वो जो आपको जो वीडियो लिंक डिस्क्रिप्शन में दूँगी मैं, उसमें आप देखिएगा उस वीडियो में कि जो घी बनाने के बाद जो चीज़ बचती है ना, चीज़ी या उसे छड़ी सी कहते हैं जो भी, हम तो पंजाबी में यही कहते हैं तो उसमें मैंने मिल्क ऐड किया है। और इसको इतनी क्वांटिटी ऐड किया है कि अच्छे से ये सोक कर जाए और सोक तो इसने नहीं करना, खैर मतलब सूख जाए अपने आप ये जो है दूध तो इसकी एक पनीर सी बन जाएगी, बर्फ़ी सी बन जाएगी। मैं लेकिन इसको इतना ज़्यादा गाढ़ा नहीं करूँगी क्योंकि बच्चों को देना है। तो यहाँ पे तीन से चार चम्मच मैंने चीनी के डाल दिए मुनासिब मुनासिब से ही और इतना मीठा काफ़ी है और यहाँ पे पिंच एक अदद जो है ना नमक भी डलेगा। अच्छा यहाँ पे ये प्याली भर के थी ये जो भी उसकी क्वांटिटी थी ना जिसे मैं छड्डी कह रही हूँ वो। अच्छा ये नमक है, इसको आप मीठे में ज़रूर ऐड करिएगा। एक पिंच मैंने ऐड किया आपको दिखाने के लिए, चम्मच पर डाला था। अब मैंने मिक्स कर दिया और इसको मज़ीद पकाऊंगी और इसके बाद आपको इसका फाइनल लुक दिखाऊंगी और ये बहुत ही मज़े की चीज़ बनने वाली है। तो इसका नाम आप खुद ही बता दिए मैं क्या रखूँ, तो उस हिसाब से मैं अपने टाइटल में उसका नाम लिख लूँगी। फ़िलहाल तो मैं इसको खीर का ही नाम दूँगी। तो इसके अलावा आप इसको जो है खीर में कन्वर्ट कर सकते हैं, मतलब जो चीज़ में चावल पड़ते हैं उसके लिए मेरे पास ना ड्राई मिल्क नहीं था, ड्राई मिल्क उसमें ऐड होता है थोड़ा सा, उससे ज़्यादा टेस्ट आ जाता है। तो उस चीज़ के लिए आपको लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, देख लीजिएगा कि आप वो जो चीज़ लेफ़्ट ओवर बचती है घी निकालने के बाद उससे हम क्या क्या एंजॉय कर सकते हैं। इंशाल्लाह जब आप ट्राई करके खाएंगे ना तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में आकर बताइएगा आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा। हमें तो बहुत मज़ा आता है भाई। ये देख सकते हैं बिल्कुल देसी घी दिख रहा है टोटल, तकरीबन ये इसका सारा अरोमा ही देसी घी का है। और ये यहाँ पे तैयार है और बच्चे जो है रेडी हैं खाने के लिए। इन बच्चों को मैंने सिखाया था तो ये तो कह रहे थे कि बहुत कम दिया भाई, अलग अलग दो हमें। <laughs> तो बहरहाल यहाँ तक कि मेरी आज तक की वीडियो और ये बच्चों के लिए बहुत ही मज़े की चीज़ बन गई है। अगर हम इसमें चावल ऐड करेंगे तो खीर बन जाएगी, वो भी आपको सारी डिटेल ना जो मैंने लिंक दी हुई है ना डिस्क्रिप्शन में उसमें मिल जाएंगे। इंशाल्लाह आप ज़रूर विज़िट कीजिएगा। इसी के साथ अगर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो में नए हैं तो अच्छा सा फीडबैक भी दीजिएगा और विज़िट भी कर लीजिएगा चैनल को बहुत ही फैंटास्टिक ट्रिक के साथ। अल्लाह हाफिज़।